तो गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं एपल तो जैसे कि आपको पता है आपने मेरे स्टेफ फॉलो करने हैं तो हम सबसे पहले लेते हैं स्क्वेर शेप में पेपर तो मैंने 20-20 cm का पेपर लिया हुआ है अगर आपको साइज थोड़ा बढ़ा चाहिए तो आप इसको साइज अगर आपको छोटा चाहिए तो आप 10-10 cm का ले लिजिए तो मेरी रिकेमेडेशन यही है कि आप 20 cm का स्क्वेर शेप का पेपर लिजिए और जो फोल्ड जो स्टेप मैं फोलो कर रही हूँ आप उनको कॉपी करते चाहिए गईस अगर आपको लगता है कि आपके स्टेप तो आप वीडियो को यह तो पॉस कर लिए यह तो स्किप करके देख लीजिए गईस आपने कोई भी स्टेप छोड़ना नहीं है अगर आपको लगता है कि आपका स्टेप छूट गया तो आप वीडियो को डिवर्स करके देख लीजिए झाल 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 तो गाईज अब आपको ये होल दिखाए दे रहा है आपने एक लोग स्टिक से पेपर को बाहर की तरफ पुष्ट करते जाना है जिसे आपकी एपल की शेप बनती जाएगी आप इसली इसको बना पाएंगे आपना ओरिगेमी पेपर ही यूज करना जब भी आप इसको बनाएंगे आप इसको धीरे धीरे बाहर की तरफ पुष्ट करिए ज्यादा जोर आपने लगाना रही है तो आपका एपल रेडी हो गया अब मैं इसकी स्टम बनाने के लिए प्राउन पेपर यूज कर रही हूं और लीफ बनाने के लिए ग्रीन पेपर का यूज कर रही हूं तुम्हारी लीफ बनके रेडी होगी मैंने इसको ग्रू की हल्प से पेस्ट कर दिया और हम इंसर्ट करते हैं अपने एपल में इस यह आपका एपल हो गया रेडी थैंक्यू फॉर वाचिंग प्लीज लाइक और सब्सक्राइब झाल प्लीज वाब में इसक्राइब